नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू मनी माइंडसेट सीरीज वीडियो नमबर फाइब आज वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा जो ये वीडियो देख रहे हैं कि ये जो मेरी सीरीज है और मेरा चानल है, मेरी रिक्वेस्ट है वा अपने बच्चों से सबस्क्राइब करवा दीजिये जो पंदरा साल से बड़े हैं, पंदरा से पच्चे से जितने भी बड़े हैं क्योंकि इसमें फिनांशल लिटरिसी स्प्रेड कर रहा हूं मैं ये चीजें स्कूल्स में नहीं बताई जाती हैं, कॉलेजिस में नहीं बताई जाती हैं और बच्चों को नहीं समझ में आती क्योंकि कोई पढ़ाई नहीं रहा है स्कूल्स के अंदर तो मेरी रिक्वेस्ट है कि IPL में बच्चे बहुत टाइम वेस्ट करते हैं, बहुत चीजों में बहुत टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करेंगे, मेरे वीडियो देखेंगे, तो कोई न कोई फाइदा होगा, अभी चैनल स्टार्टी हुआ है, ये पांचमा ही वीडियो है, तो जितना जल्दी जोड़ेंगे, उतना इंटरस्ट उनका बढ़ सकता है, बच्चे के कई करियर कॉंसलर के पास लेके जाते हैं, कई बार एस्ट्रोलोजस के पास लेके जाते हैं, बताने के लिए भी बविश्य बताओ, क्या करेगा बच्चा कर रूची है, फेस्बुक में कहां कितना टाइम वेस्ट कर रहा है या यूटलाइस कर रहा है, उसकी वाट्साप डीपी देख लीजे, दोस्तों की, मैसिजिस तो नहीं पढ़ियेगा, क्यों प्रैवेसी इशू रहते हैं, बच्चों की प्रैवेसी पर उसको बोल दो चाहते हैं, तो इस वीडियो को पचास लाइक मिल जाएंगी, तो मैं डीपी पे बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो बनाऊंगा, तो मेरी रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पचास लोगों से लाइक दिलवाईए मुझे, खुद लाइक कीजिए, मैं डीपी पे बड़ा टॉपिक नौ, तो टॉपिक फो टुड़े इस, मूच चीज़े ऐसी बताऊंगा, जो शायद आप लोगों को आइडिया नहीं है, आप इसके बाद आप डिसाइड कीजिए का, मैं एक एग्जांपल के हिसाब से बताऊंगा, आप मेरे मास आए, आपने मुझे बुला एक टू मुझे घर खरीबना है, मुझे खरिदवाईए, तो मैंने आप से आपको खरिदवाया वो खर, एक परसंट ब्रोकरेज ली, अब हर्याना गौर्मेंट ने एक परसंट पर क्याप लगा दिया, ब्रोकरेज एक परसंट से जादा नहीं ले सकते हैं, विचीज वेरी वे आता हूं, नौक करता हूं, मैं बोलता हूं, सर एक लाक रुपे, आप बोलोगे किस चीज के, मैंने का सर घर दिलाया था आपको पिछले साल, बोलोगे घर दिलाया था तो एक लाक दे दिया था तेरको आप किसले आ रहा है, मैंने का ने नी सर वो तो देना पड़ेगा, हर हो कि useless get lost हर आजमी यह बोलेगा नहीं बोलेगा बताइए लाइक करिए अगर आपको यह बात समझ में आगी इतनी बात समझ आगे इसमें लाइक करिए या comment section में लिखना mutual fund में जी यह हो रहा है एक करोड आपने mutual fund में लगाए 2-3% expense ratio है fund manager जो भी fund charge कर रहा है 50% आपसे हर साल ले रहा हो बले वह एक करोड आपका 60,000 वार है या 10,000 q.10,000 लाग हो रहा है और यह डाल रंख तो फिर आपको 55 सो ये चीज बहुत बढ़ी आप बोलोगे यार नहीं 2% अरे आप 15 साल में देखिए वो 10 साल का एक्जेम्पल लगा लेता हूं बड़ा साल 15 बहुत जादा लग रहा है 10 साल में तक कंपोंडे होता है ये 3% तो तो कंपोंडे 33% रिटन आपका गया और जब आप उसको बेचेंगे 10% गौर्रमट लेगी टैक्स में गौर्रमट ने बता रख्था है तो 43% हो गया तो 43% तो ये हो गया लेकिन आप किसी फंड में आपको भी पता है सब को जोड़े नहीं रहत कभी खरीते हो कभी बेशते हो फिर वो कहता है खराब हो गया अच्छा हो गया दूसरा दे लो चर्निंग बोलते हैं इसको इसमें भी हर बार लॉस है तो कि आपको एक्जिट है एंड्री है यह इसमें भी आप अपने 10-12-15 परसंट लगा लो 55-60 परसंट रिटर्न आपके दस प्राइट बात करने लगे हैं क्योंकि रिटर्स तो आ नहीं रहें दूसरी चीज़े जी लॉंग टम म्यूचल फंड एसाइपी अन्यूचल फंड का लॉंग टम का एक्चिल है जी 15-20 साल पंदरा से 20 साल में अप अच्छा पैसा कमाएंगे लेकिन 15-20 साल को बताता नहीं क नौकरी चलीगी बच्चों की तो अब वो कह रहें कि तभी तो गवर्मेंट नहीं वाली स्कीम निकाल दी कि भी या तुम यह इंकम टैस का लफड़ा ही छोड़ो तुम अपना दूसरे वाला स्कीम आप्ट करो ब्लैंकेट रेट है अलग टैक्सेशन जो है तो इसलिए नि आप एक तरह का करना है तब जाके आप पैसा कमा सकते हैं तो मेरा मानना यह है कि आपके बच्चे की शादी बच्चे की हायर एजूकेशन आपका कोई बड़ा खर्चा यह टाइमिंग तो मान के आएगा नहीं ना कि अभी मार्किट आपका बहुत अच्छा है और आप आप से निकल सकते हो तो कभी भी आ जाएगा और हो सकता है मार्किट डाउन साइकल में हो आपका 15 लाग इंवेस्टेड आपने उसकी 28 लाग उंचाई देख ली और आप 19 लाग पे है यह 16 लाग पे है तो आपको तो पैसा चाहिए तो यह आपको देखना है कि यह बच्चों को अभी से वीडियो बताईए साइपी करें मच्चे 22, 24, 25 साल के और करते रहें हो यह जो ग्यान तो हासिल हुआ आपको मुझे तो अभी पता चला तो यह आपको कॉल लेना है परसनल कॉल है बात करके ही पता चलेगा कितना डालना है कितना डालना चाहिए लेकिन मैं करें त्राकिंगेर होती है कि एक इैक्टक्षंड होता है जो टमीफटी 50 का अथा परसेंत का पहला है तो इंडेक्स होता है दिक अग्सडी के पषएंड़ सब्सक्राइबलें जिसकी attractive कम है अच्छे fund house का है expense ratio कम है index funds में expense ratio कम होते हैं क्योंकि passively managed है कोई दिमाग नहीं लगाना जिस तरह इसे nifty का ratio है सारी companies का उसी ratio में वो लोग खरीते हैं तो दिमाग जादा लगाते हैं नहीं तो खर्चा जादा होता नहीं otherwise जो actively managed funds है जी नाम में नूगा नहीं लेकिन जो companies इंडिया में काम कर रही हैं manufacturing कर रही है CEO दिमाग की धही कर रहा है उसका रोज काम करता है उनके तो packages इतने नहीं यह वाले भाई साथ सिर्फ आज यहां लगाते हैं यह टीम बना रहे हैं इसके इतने तो नहीं जार फंड को रखे हैं आप लोगों ने 600 स्टॉक्स के अंदर पैसा लगना है और उसके आपने एक एक पांच-पांच-पांच-बदस लड़कों की टीम बना रखी है वह पांच-पांच-बदस बढ़कों की टीम बना रहे हैं वह एसे टिक कर देता है यह लिए अरे दस साल का उनका track record देखो ना और statistics कैसे करते हैं, हर बार नया fund बना देंगे, तो किसी का किसी time period में तो performance अच्छा हो गई, यह जोतिश की तरह है, कोरोना कब खतम होगा, Trump जीतेगा या विदिन जीतेगा, दो करोड प्रेडिक्शन कर लो, दो करोड प्रेडिक्शन, किसी की तो सही होईगी ना, तो इतने fund बना लो, इतने fund बना लो कि अब यह मेरा खराब हो गया, वह बना रहा हूँ, समोसा बना रहा हूँ, एक समोसा बना एक खराब हो गया, शेप खराब ही फैक दिया, दूसरा बना ले, कोई तो perfect बनी जाएगा, फिर बोलो देख, उसी को द index fund is best equity is best पर इसमें आपको पढ़ना लिखना पड़ेगा और मैंने रिटर्ण्स आपको बताया ध्यान से एक और चीज़ सुनिएगा मेरी कि mutual funds में अगर आपको mutual fund वाले ने 10% return actual में दिया तो 2.5% तो उसने अपना ही रख लिया जो उसका चार्ज है ठीक है तो वह चार्ज में साड़े साथ परसंट आपका बच मिला आपको उसमें एक परसंट गवर्मेंट ले जाएगी अगर आप बेचोगे तो साड़े चाहे मिल साथ परसंट में तो आपको PF में मिलता है तो इतना कलेश करने की क्या जूरूत है लाइक में प्राक्टिकली कितने रिटरंस आप एक्सपेट कर रहें गोइंग फ़रोड एक नॉमी में नॉमिनल GDP प्लस इंफलेशन इस दे ग्रोथ अगर अगर कंट्री का GDP एक परसंट ग् मतला math it doesn't add up ना क्योंकि उसमें agriculture भी है बाकी चीज़े भी है जो इसको पीछे खीच रही है कंट्री को तो कंपनिया ही सिर्फ थोना कमा रही है लॉंग टम में लोग कहरें equity ownership कमें इंडिया में बढ़नी ची और बढ़ने से shares बढ़ता है क्यों बढ़ने से share price नहीं बढ़त लेकिन ultimately जो share prices हैं वो long term में company पैसा कमारी है नहीं कमारी है उस पे depend करते हैं इस पे depend नहीं करते हैं कि इसको बहुत लोग खरीद रहे हैं नहीं खरीद रहे हैं बहुत लोगों ने खरीद लिया वो larger full story है इसने खरीदा कि share बढ़ेगा इसने सोचा share नहीं बढ़ेगा इसने बढ़ेगा इसने खरीद लिया फिर इसने खरीद लिया फिर इसने खरीद लिया यहां जब और कोई खरीने वाला नहीं और कोई trigger नहीं है और वो story play out कर चुकी है तो मैं वो चो मैंने video number 3 बनाया है वो बहुत लोगों ने अच्छे से शाद समझा नहीं है शाद देखा नही उसको आप देखेंगे वो मेरा base है सारी series का अगर आप लोगों ने उसको थोड़ा सरसरी निगा से देख लिया या समझ में नहीं आया है मेरी request है revisit करो उस video को वो चीज हर investment में play out कर वी है और हर जगे हर जगे वो video applicable है तो वो video देखिए take away इसका यही है कि mutual fund को बुरी चीज नहीं है लेकिन direct आप लीजिए direct scheme set उसके अलग नाव होता है उसमें कम से कम आपका खर्चा expense ratio कम होता थोड़ा दूसरी और उसका नाव भी अलग है इसी वज़े से और वो 10-12 साल में substantial amount बन जाता है दूसरी चीज इंडेक्स fund ही खरिक लीजिए DMAT account खोलिए आप indexment खरिक लीजिए ठीक है यह direct indexment खरिक लीजिए किसी से और प्लीज यह 15-25 फोलियो मत रखिए manage करने मुश्किल है खुदा नाखास्ता कुछ हो गया तो बाकी लोगों को घर परिवार को नहीं पता हो रायता कैसे समेटना है तो यह मेरी request है कि आप यह ना करिए दूसरा आगे आने वाले वीडियो में मैं real estate, insurance, आपके taxation, आपका gold, sovereign gold bonds इस तरह के बहुत आगे वीडियो बनाऊँगा मैं हर चीज का जो भी अंदर उसके फाइदे हैं नुकसान है और आपको क्या tweak करना है तो करना तो यह 5-6-7 चीज़ों में इतनी बहुत options नहीं है लेकिन उसको कैसे tweak करना है अपना level बढ़ाना है knowledge का और जो कर रहे हैं उसको थोड़ा सा change करना है बार-बार fund नहीं change करने है इंडेक्स fund लेने हैं और पैसा वही लगाना है जो आपको पता है 15 साल नहीं कि इसलिए 15 साल यह बताते इसलिए क्योंकि को इन्वेश्टी नहीं करेगा long term long term बोलते रहते हैं कभी पहले 2 साल 3 साल बोलते थे अब वो 5 बोलने लगे हैं 15 बोलने के हिमत नहीं होती है साल का हो रख है जिसके खर्चे लाइन डफ हैं आगे अब वोल घुज रहा है mutual fund में और बहुत पैसा डाल रहा है